मेरे जीवन में कई बार डर मुझे छुटे छुटे या कभी बड़े काम भी करने से रोग देता है असफलता का डर या कभी कभी नकारे जाने का डर इस डर से कैसे छुटकारा पाएं? आप किसी ऐसी चीज से छुटकारा नहीं पा सकते जिसका कोई अस्तित्व ही नहीं है इस समय क्या आप डरे हुए हैं? अभी कि मैं आपको नुकसान पहुचाने वाली कोई बात कह दूँगा? क्या इसी बात का डर है? अपने जीवन के हर पल में क्या आपको डर लगता है? नहीं तो जब आप डर में नहीं होते हैं, बस वैसे ही बने रहे हैं? क्योंकि डर पैदा करने के लिए आपको बढ़ा चढ़ा कर कलपना करनी होगी डरा हुआ नहीं होने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना होता डर पैदा होता है जरूरत से ज़्यादा कलपना के कारण जो चीजें नहीं हुई हैं, आप उन्हें भी बना रहे हैं क्या हो सकता है? आपके मन के हिसाब से चीजें उससे हजारों अलग-अलग तरीकों से होती हैं ज्यादतर वो कभी होती भी नहीं जिन चीजों का आपको डर रहा है सौ चीजें लीजे, जिनका आपको डर रहा है शायद उनमें से 99 चीजें कभी नहीं हुई हैं है ना? तो आपका डर हमेशा उन चीजों के बारे में होता है जिनका कोई अस्तित्व नहीं है आप किसी ऐसी चीज से लड़ नहीं सकते या छुटकारा नहीं पा सकते जिसका अस्तित्व ही नहीं है हम किसी ऐसी चीज से छुटकारा पा सकते हैं जिसका अस्तित्व है आपको डरामनी फिल्में पसंद है? हाँ, आप मना कर रहे हैं, लेकिन आप ही उन्हें बना रहे हैं. ये फिल्में कमाई नहीं कर रहे हैं, बस इतना हैं. डर का मतलब है, कि आप अपने मन में डरामनी फिल्में बना रहे हैं. उन्हें कोई और नहीं देखना चाहता निर्माता के लिए अच्छी बात नहीं है लेकिन आप उन्हें बना रहे हैं तो आप कुछ और बनाईए कॉमिटी फिल्म बनाईए लव स्टोरी, सस्पेंस, थ्रिलर आज कुछ और बना कर देखिए बस बैठिए और एक लव स्टोरी, एक सस्पेंस, थ्रिलर और एक कॉमिडी फिल्म बनाईए अपने मन में पांच-पांच मिनिट की फिल्में बनाईए सच में अपने मन का अलग तरह से इस्तिमाल शुरू करें ये एक धर्रे पर चलने लगा है ये बस हर समय डरावनी फिल्में बनाने के पैटरन पर चलने लगा है आप बहुत सारी डरावनी फिल्में देख चुके हैं कुछ और बनाईए ऐसा नहीं है कि अगर आप ऐसी फिल्में बनाएंगे तो वही चीज़ें आपके जीवन में होने लगेंगी हो सकता है कि वो ना हो कम से कम आप फिल्मों को एंजॉय करेंगे हकीकत में हो सकता है वो ना हो दुनिया में जो चल रहा है अगर आप उसका आनन नहीं ले पा रहे तो कम से कम आपके मन में जो चल रहे है उसका तो आनन लीजे हर इंसान को इतना अधिकार तो है ही, है कि नहीं? अगर दुनिया उसके प्रतिद आयालू ना हो, तो कम से कम उसका खुद का मन तो उसके प्रतिद आयालू होना चाहिए. कुछ अच्छी फिल्में बनाइए.